जय माता दी, जय माँ कामाख्या। दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय, काल विनाशिनी काली जय जय, उमा रमा ब्रह्माणी जय जय, सीता राधा रुक्मणी जय जय। दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय, काल विनाशिनी काली जय जय, उमा रमा ब्रह्माणी जय जय, सीता राधा रुक्मणी जय जय। देव राधा ट्रस्ट, सत्यवाणी चैनल, कुंभ लग्न में राहु की स्थिति। तो कुंभ लग्न में यदि राहु सप्तम भाव में हो, कुंभ लग्न में राहु यदि सातवें स्थान पर हो, यानी पति पत्नी वाले स्थान पर हो, जहाँ पर पाँच नंबर लिखा है, सिंह राशि है, वहाँ पर अगर राहु हो तो ऐसे मनुष्य के जीवन में पति पत्नी में से कोई न कोई बीमार पड़ा रहेगा। और गृहस्थ जो गृहस्थी है उसको चलाने में बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। कुंभ लग्न की पत्रिका हो, उसमें राहु सप्तम भाव यानी जन्म लग्न में जहाँ पाँच नंबर लिखा उसके पास में यदि राहु लिखा हो तो मान करके चलना, ऐसे मनुष्य चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, उसमें से विवाह के बाद में पति या पत्नी कोई न कोई बीमार पड़ा रहेगा। और ऐसे मनुष्यों को घर गृहस्थी चलाने में भी बहुत समस्या आएगी, क्योंकि राहु बैठा हुआ है, आए दिन झगड़े कराएगा। और सातवें स्थान पर राहु बैठने से पार्टनरशिप, कोई व्यवसाय करते हैं उसमें पार्टनरशिप करते हैं तो उसमें सफलता नहीं मिलेगी। और कोई भी व्यवसाय करते हो तो उसमें तरह तरह की समस्या उत्पन्न होगी उसमें। यदि सप्तम भाव में राहु बैठा हुआ हो कुंभ लग्न में, तो ऐसे स्त्री या पुरुष उसके एक से अधिक विवाह होने की संभावना ज़्यादा होगी। यानी सीधा सीधा यह है कि जिस भी स्त्री या पुरुष के कुंभ लग्न की पत्रिका में राहु सप्तम भाव हो, ऐसे मनुष्य से विवाह नहीं करना चाहिए। क्यों? कि विवाह पहला विवाह अवश्य टूटेगा ही टूटेगा और उसका दूसरा विवाह होने की संभावना होगी।
और घरेलू सुख शांति, घरेलू सुख शांति का अभाव रहेगा। और राहु की दशा, अंतरदशा, महादशा, प्रत्यंतर दशा, ये बहुत कष्टदायक होगी। और यदि सप्तम भाव में, कुंभ लग्न में, यदि सप्तम भाव यानी सिंह राशि में राहु और चंद्र एक साथ बैठ गया हो, यानी ग्रहण योग लग गया हो, तो वैवाहिक सुख में बाधा उत्पन्न होती ही होती है। और यदि राहु के साथ सूर्य बैठ जाए तो सूर्य ग्रहण योग हो जाता है। इस ऐसे समय पे भी पति पत्नी में टकरार होता रहता है और तलाक होने की नौबत आ जाती है। और यदि कुंभ लग्न की पत्रिका में राहु सप्तम भाव के साथ में यदि मंगल बैठ गया हो तो भी अमानवीय आचरण के कारण पति पत्नी में कष्ट होता है, पति पत्नी में नहीं पटती है। राहु सप्तम भाव में कुंभ लग्न का होने पर बुध के साथ यदि बैठ जाए तो बुद्धि कुंठित हो जाती है और पति पत्नी दोनों के बीच में क्लेश होता है, अशांति होती है। कुंभ लग्न में राहु यदि सप्तम भाव में बैठा हो गुरु के साथ में, तो चांडाल योग बनने की वजह से गृहस्थ सुख में कमी होती है और परिवार में भारी तकलीफें उठाना पड़ती है। कुंभ लग्न की पत्रिका में राहु यदि सप्तम भाव में यानी सिंह राशि में बैठा हुआ हो और उसके साथ शुक्र भी सिंह राशि का बैठा हुआ हो, तो जो भी मनुष्य होगा, चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, वो चरित्रहीन होता है। इस वजह से पति पत्नी में नहीं पटती है। और यदि कुंभ लग्न की पत्रिका में राहु यदि सप्तम भाव में शनि के साथ बैठ जाए तो हट की वजह से और दुराचार की वजह से पति पत्नी में नहीं पटती है। तो इसी बात को आप समझ के रखें कि कुंभ लग्न की पत्रिका में राहु यदि सप्तम भाव में हो तो ऐसे स्त्री पुरुष से विवाह नहीं करना चाहिए और न ही व्यवसाय में पार्टनरशिप करना चाहिए, अन्यथा पार्टनरशिप अवश्य टूटती है और परिवार भी टूटता ही टूटता है। तलाक अवश्य होगा, दोनों के बीच में लड़ाई झगड़ा अवश्य होता है, साथ साथ नहीं रह सकते हैं। एक ने एक को अलग होना ही होना है या एक ने एक की मृत्यु भी हो सकती है।
एक बार और सुन लीजिए, जिनके जीवन में अभी विवाह नहीं हुआ है, जिनके यहाँ लड़के लड़की दोनों है, जिनका विवाह होना है, वो भी सोच देख ले और सोच लें कि कुंभ लग्न में राहु यदि सप्तम भाव में यानी सिंह राशि का बैठा हुआ हो, कुंभ लग्न की पत्रिका में राहु सिंह राशि का बैठा हुआ हो, तो ऐसे लड़के लड़की से विवाह नहीं करना है, अन्यथा आपका जीवन नर्क बन सकता है या फिर आप कई प्रकार की परेशानियों में उलझ सकते हो। जय माता दी, जय मां कामाख्या।